Hello friends, once again welcome to our academy. हम लोगों ने पिछला वीडियो में आपको वॉइस के बारे में मैंने इम्परेटिव सेंटेंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देकर आपको एक ब्रीफ रिवीजन करवाया था और मैंने उस वीडियो में आपको ये भी बताया था कि हम लोग अगले वीडियो में जो है वॉइस के उस सेगमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे जिसके बारे में अक्सर हम लोग जो है उसको छोड़ देते हैं या बुक भी उस चीज़ को अच्छी तरह से नहीं समझा पाती है और कहीं ना कहीं बच्चे भी उस चीज़ को रटने की कोशिश करते हैं। तो वो दायरे के बारे में हम लोग आज समझेंगे। तो चलिए बिना समय गमाए हुए हम लोग सीधे टॉपिक पे आते हैं। आज का क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग है। Each and every class is was interesting, but आज का जो क्लास है उन दायरों पर मैं आपको आज बात कर रहा हूँ जो दायरे को हमेशा हम लोग छोड़ देते हैं और अगर जानते भी हैं तो उसको हम लोग लॉजिकली नहीं रटते हुए आगे बढ़ जाते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना समय गंवाए हुए। जब हम माय डियर फ्रेंड्स बात करते हैं, हमारे सामने एक वर्ड आता है जिसको हम लोग बोलते हैं रूड सेंटेंस। अब जब वर्ड आता है ये रूड का, तो सर ये रूड मीन्स क्या होता है? रूड सेंटेंस। तो इस चीज को समझने के लिए first of all we need to take some example through that we can understand what is exactly rude sentence is. So चलिए हम लोग कुछ एग्जाम्पल लेकर इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। जब हम इन सेंटेंस को देखते हैं माय डियर फ्रेंड्स, इन सेंटेंस को देखते से आपको एक चीज़ समझ में आ रहा होगा कि एक्चुअली हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं ये जितने भी जो डूअर हैं यहाँ पर, ये जितने भी जो आप डूअर देख रहे हैं, ये जितने भी आप डूअर देख रहे हैं, अगर इस सेंटेंस को जरा सा समझे ध्यान से, इस पे गौर करें तो कहता है rose smells sweet, quinine taste bitter, the quilt touched soft, the breeze feels chilling, the box weighed heavy. अब इसमें एक चीज देखने में आ रहा है कि सर जब हम इस सेंटेंस की बात करते हैं तो एक्चुअली में रोज जो है, क्या रोज स्मेल करेगा? रोज स्मेल करेगा? रोज को स्मेल करने का काम तो कोई और करेगा ना, ध्यान से समझिएगा। रोज स्मेल तो नहीं करेगा, कुनीन टेस्ट तो नहीं करेगा, क्विट टच तो नहीं करेगा, ध्यान से समझिएगा, द ब्रिज फील तो नहीं कर सकता, बॉक्स वेक तो खुद से नहीं करेगा। तो इससे ये बात समझ में आता है कि सर ये जो यहाँ पर जो वर्ड लिखा हुआ है हमारा जो सब्जेक्ट के रूप में जो दिख रहा है वो एक्चुअली में हमारा non living non living doer है। क्या है ये? Non living doer. It means कि ये जो डूअर है ये डूअर चाह के भी इस एक्शन को परफॉर्म नहीं कर सकता, इस एक्शन को परफॉर्म नहीं कर सकता। कहने का मतलब क्या हुआ? रोज स्मेल्स नहीं कर सकता, क्वींस टेस्ट नहीं कर सकता, क्विल्ट टच नहीं कर सकता, ब्रिज फिल नहीं कर सकता, बॉक्स वेक्ड नहीं कर सकता। यानी कि सर ये जो है नॉन लिविंग डूअर है। लॉजिक को ध्यान से समझिएगा, रटने की जरूरत नहीं, हम लोग लॉजिकली चीजों को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब यहां पर आप देख रहे हो कि स्मेल्स के बाद जो यहां पर आप देख रहे हो वर्ड जो आया हुआ है स्वीट, तो ये स्वीट में भी आप देखते हो तो ये हाउ का आंसर दे रहा है। किसका आंसर दे रहा है? हाउ का आंसर दे रहा है। तो एक चीज पता चल रहा है कि सर ये इंट्रांजिटिव कैटेगरी को भी रिप्रेजेंट कर रहा है अगर देखा जाए। अब बात ये आता है कि सर इस सेंटेंस में हम क्या देख रहे हैं कि यह सेंटेंस दिखने में तो एक्टिव है, ध्यान समझिएगा, सेंटेंस दिखने में तो एक्टिव है लेकिन स्ट्रक्चर बाई तो एक्टिव है, लेकिन इस सेंटेंस का जब आप मीनिंग निकालोगे तो एक्चुअली में सेंटेंस का मीनिंग जो है पैसिव में है। फिर से ध्यान से समझिएगा कि ये सेंटेंस दिखने में तो एक्टिव है लेकिन अगर इसका हम मीनिंग निकालते हैं तो वो क्या होता है? पैसिव होता है। यानी कि रूड सेंटेंस को ही हम लोग क्या बोलते हैं एक्चुअली में, इसी को हम लोग बोलते हैं मिडिल वॉइस। क्या बोलते हैं? मिडिल वॉइस। क्या बोलते हैं my dear friends? Middle voice. यानी कि जब हम मिडिल वॉइस की बात करते हैं my dear friends, middle voice की जब हम बात करते हैं तो मिडिल वॉइस में दो चीज आपको देखने में क्या लगता है, कैसे आप मिडिल वॉइस को आइडेंटिफाई करोगे कि सेंटेंस जो है, सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है, जो स्ट्रक्चर है आपका, जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होगा? वो पैसिव नहीं होगा, वो एक्टिव वॉइस में होगा। स्ट्रक्चर कैसा होगा? एक्टिव वॉइस में होगा, लेकिन इसका जो मीनिंग होगा, इसका जो मीनिंग होगा वो मीनिंग किसमें होगा? मीनिंग एक्चुअली में हमारा पैसिव वॉइस में होगा, पैसिव वॉइस में होगा।
मिडिल सेंटेंस में ही हमारे मिडिल वॉइस का ही एक दायरा है, जो पहला टाइप इसको हम लोग बोलते हैं रूट सेंटेंस। यानी कि हमारा मिडिल वॉइस का खासियत क्या है कि आपका स्ट्रक्चर जो दिख रहा है वो दिखने में तो क्या है, एक्टिव वॉइस में है, लेकिन इसका मीनिंग जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, पैसिव वॉइस में आ रहा है। क्यों? क्योंकि ये रोज कभी स्मेल नहीं कर सकता, ये क्वीन कभी एक टेस्ट नहीं कर सकता, ये कुल्ट जो है टच नहीं कर सकता, ये जो ब्रीज है वो फील नहीं कर सकता, the walks जो है वो वेक्ड खुद से नहीं कर सकता। इसका मतलब हुआ कि ये नॉन लिविंग डूअर है जो चाह कर भी सेक्शन को परफॉर्म नहीं कर सकता। अब अगर इसका हम स्ट्रक्चर्स को देखें, इस स्ट्रक्चर्स को हम इवेलुएट करने की कोशिश करें my dear friends, तो क्या निकल के आता है। पहले हम तो इन चीज़ों को बना नहीं रहे हैं, लॉजिकली चीज़ों को समझने की पहले कोशिश कर रहे हैं। अगर इसके स्ट्रक्चर्स को ध्यान से देखें, मिडिल वॉइस के जो एक्टिव जो दिखने में लगता है, तो हम क्या देख रहे हैं, सब में आप देख रहे हैं, तो सबसे पहले हमारा क्या आ रहा है, नॉन लिविंग डूअर। क्या आ रहा है, सबसे पहले हमारे पास नॉन लिविंग डूअर आ रहा है। उसके बाद हम क्या देख रहे हैं, उसके बाद हमारे पास वर्ब में, वर्ब हमारा V1 या वर्ब में एस और एस जुटा हुआ है, एस और एस हमारे पास क्या हुआ है, जुटा हुआ है, एस और एस जुड़ रहा है जो प्रेजेंट एंड डेफिनेट को रिप्रेजेंट करता है। और इसके साथ हम देख रहे हैं कि वर्ब का we to form भी नजर आ रहा है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। उसके बाद क्या आ रहा है, उसके बाद जो हम लोग इसके बाद जो पुट कर रहे हैं, sweet, bitter, soft, chilling, heavy, ये सब का सब एक्चुअली में हमें क्या दिखा रहा है, ये हमारा एडजेक्टिव है। क्या है, एडजेक्टिव है। यानी कि हमारा एक्टिव वॉइस में जो हमारा मिडिल वॉइस का जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग जब इसका पैसिव बनाने की कोशिश करेंगे, चूंकि ये सेंटेंस का मीनिंग पैसिव में है, तो अब आप एक चीज सोचकर देखें कि स्मेल करने का काम तो कोई और करेगा, टेस्ट करने का काम कोई और करेगा, टच करने का काम कोई और करेगा, फील करने का काम कोई और करेगा, व्यक्त करने का काम कोई और करेगा, ठीक है। तो इस स्थिति में हम लोग कैसे इस चीज को कह सकते हैं कि रोज स्वीट है, रोज स्वीट है जब इसको स्मेल करते हैं, ठीक है। अब देखिएगा, इसी को हम लोग स्ट्रक्चर्स को जरा सा कन्वर्ट करने की कोशिश करें, ध्यान से समझिएगा, तो हमारे पास क्या आ रहा है, नॉन लिविंग डूअर, चूंकि हमारे पास सेंटेंस में दो ही आ रहा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट, तो इस कारण से आप क्या लगाओगे, यहां पर आप इज और किसका प्रयोग करोगे, आर का प्रयोग करोगे। आप एम का प्रयोग नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि एम तो आई के लिए आएगा, तो आई तो लिविंग डूअर हो गया, तो यहाँ तो हम नॉन लिविंग डूअर की बात कर रहे हैं, तो that's why M तो आएगा नहीं, ठीक है। तो इज और आर आ गया। उसके बाद हमारे पास क्या आ रहा है, क्योंकि पास्ट की जब हम बात करेंगे तो पास्ट की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास एक चीज और आ गया, क्या आ गया, वाज आ गया और वेयर आ गया। समझते जाइएगा, नॉन लिविंग डूअर हो गया मेरे पास। उसके बाद हम लोग चूंकि पैसिव में चेंज कर रहे हैं तो हमारा we verb का फॉर्म चेंज आएगा, तो इज हो गया और आर हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट के कारण, और वाज और वेयर हो गया किसके कारण, पास्ट इंडेफिनिट के कारण। उसके बाद हम क्या करेंगे my dear friends, यहां पर हम लोग ये जो एडजेक्टिव जो आप देख रहे हैं, इस एडजेक्टिव को आप यहां पर पुट कर दोगे। क्या हो गया, ये एडजेक्टिव हमारे पास जो भी एडजेक्टिव है उस एडजेक्टिव को हम तुरंत we verb के बाद क्या करेंगे, उसको पुट कर दिया। अब यहां से क्या करना पड़ेगा, चूंकि इस सेंटेंस को हम लोग क्या कर रहे हैं, लिंक करने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक हमारे पास वर्ड आएगा जो हमारा हो गया व्हेन, ठीक है, व्हेन आया। अब व्हेन के बाद आप क्या करोगे, व्हेन के बाद आप जो है प्रोनाउन का प्रयोग करोगे। कब प्रोनाउन का किस तरह से प्रयोग करना है, आप देखो कि अगर, अगर ध्यान समझिएगा, अगर मेरे पास सिंगुलर, यहां पर we verb देखिएगा, we verb अगर सिंगुलर आ रहा है कि सिंगुलर वर्ब हम यहां पर पुट कर रहे हैं, तो इस सिंगुलर वर्ब के कारण हम लोग क्या करेंगे, यहां पर इट का प्रयोग करेंगे। ध्यान से समझिएगा, अगर हम लोग क्या करेंगे, अगर प्लुरल का प्रयोग करें, प्लुरल ऑक्सिलरी वर्ब आ रहा है, तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, इसके कारण से हम लोग दे का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, दे का प्रयोग करेंगे। और जो ऑक्सिलरी वर्ब आप इसके पहले पुट किए हैं वही ऑक्सिलरी वर्ब आपके साथ यहां पर सिमिलर, ये जो दोनों ऑक्सिलरी वर्ब है, जो आप ऑक्सिलरी वर्ब यहां पर भी आप क्या करोगे, इसे हेल्पिंग वर्ब को यहां पर पुट कर दोगे, इसे हेल्पिंग वर्ब को यहां पर पुट कर दोगे। और आपको पता है कि पैसिव वॉइस का मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है, वर्ब का तीसरा फॉर्म है। तो आप यहां पर क्या करोगे, वर्ब का तीसरा फॉर्म इसके बाद पुट कर दोगे। यानी कि पैसिव बनाने का जो हमारा तरीका है बड़ा ही आसानी के साथ इसको हम लोग लिख दिए। अब इन्हीं सब चीजों को देखते हुए चलिए हम लोग इसको पैसिव बनाने की कोशिश करते हैं। जैसे हमारे पास है रोज स्मेल्स स्वीट, अब क्या है कि हमारा जो नॉन लिविंग डूअर है नॉन लिविंग डूअर यहाँ पर कौन है? ध्यान से समझिएगा my dear friends बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। अब यहाँ पर नॉन लिविंग डूअर हमारे पास क्या है? रोज है तो रोज को जैसे है वैसे रहने दिए। क्योंकि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है, रोज सिंगुलर है तो इसके साथ आप क्या यूज़ करोगे? इज़ का यूज़ करोगे। हमारा we verb use हो गया नॉन लिविंग डूअर यहाँ पर रह गया। उसके बाद आपने क्या किया? किसके बाद एडजेक्टिव पुट कर रहे हो? तो एडजेक्टिव यहाँ पर कौन हो गया? एडजेक्टिव आपके पास क्या आ गया? स्वीट आ गया। तो यहाँ पर आप क्या करोगे? स्वीट ठीक है? उसके बाद हम क्या कर रहे हैं? एक कंजंक्शन जोड़ने का काम कर रहे हैं। वेन यहाँ पर वेन आ गया। ठीक है? अब यहाँ पर यह देखना है कि ये सब्जेक्ट जो है सिंगुलर है तभी तो आप इज़ लिख रहे हो। अभी अभी बताया ना कि अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उसके लिए आप कैसा, कौन सा प्रोनाउन डालोगे? इट डालोगे। क्या हो जाएगा? इट और जो यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब हमने यूज़ किया, ध्यान में रखिए यहाँ पर कॉमन एरर में सेंटेंस इंप्रूवमेंट में ये बात पूछ दिया जाता है। जो यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब है, यही ऑक्सिलरी वर्ब आपको यहाँ पर भी पुट करना पड़ेगा। तो इज़ हो गया। अब यहाँ पर क्या आएगा? चूँकि वर्ब का तीसरा फॉर्म वर्ब का तीसरा फॉर्म यानी कि स्मेल है तो स्मेल स्मेल्ट एक और आपको जरा सा हम दे दें। अब इसमें से आपको चुनना है स्मेल्ट होगा या स्मेल्ड होगा। ठीक है, आप यहाँ पर तब तक सोचे, हम लोग आगे बढ़ते हैं। फिर से देखिएगा नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास आ रहा है क्विनीन टेस्ट्स बिटर यानी कि हमारे पास जो नॉन लिविंग डूअर है वो जैसे है वैसे ही रह जाएगा। तो कोनिन हमारे पास क्या हो गया? नॉन लिविंग डूअर हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे हम लोग? हेल्पिंग वर्ब यानी we verb का यूज़ करेंगे, क्योंकि टेस्ट है, क्या है हमारे पास? सिंगुलर है, पास्ट प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो यहाँ पर क्या आ गया? इज़ आ गया। उसके बाद क्या करेंगे आप? एडजेक्टिव को तुरंत पुट करेंगे, तो यहाँ क्या हो जाएगा? Is bitter. अभी अभी क्या लगाता है हम आपको? वेन का प्रयोग करेंगे। अभी अभी हमने क्या लगाया? वेन लगाया। फिर से यहाँ सिंगुलर वर्ब का यूज़ हो रहा है, हेल्पिंग वर्ब, तो यहाँ पर ईट आएगा। उसके बाद तुरंत जो यहाँ पर आ रहा है वही यहाँ पर भी लाना है, इज़. इसका कौन सा फॉर्म लिखोगे? थर्ड फॉर्म, तो क्या हो जाएगा? टेस्टेड। यानी quinine is bitter when it is tasted. ये बात हमेशा आप ध्यान में रखिएगा कि जो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है यही हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर भी होना चाहिए। कभी-कभी क्या करता है कि सेंटेंस इंप्रूवमेंट में यहाँ इज़ लगा देगा, यहाँ पर बाज दे देगा, यहाँ आर लगा देगा, यहाँ पर कुछ और दे देगा। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो यहाँ हेल्पिंग वर्ब है वही हेल्पिंग वर्ब यहाँ भी होना चाहिए। ठीक है, अगली बात को आप समझिएगा, लिखा हुआ है the quilt tastes soft. Quilt का मतलब क्या होता है? क्विल्ट का मतलब होता है रजाई को बोला जाता है। तो हमारा जो नॉन लिविंग डूअर है वो जैसे वैसे ही रहेगा, यानी कि the क्विल्ट, उसके बाद क्या आएगा, चूंकि आप देख रहे हो टच्ड we to है, पास्ट में है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाज का प्रयोग करोगे, वाज, तुरंत उसके बाद एडजेक्टिव लिखोगे सॉफ्ट, उसके बाद व्हेन, चूंकि वाज का प्रयोग किया गया था इट लगाएंगे, चूंकि सिंगुलर है सब्जेक्ट, यहाँ पर फिर से क्या लगाओगे, वाज ही लगाओगे, चूंकि जो यहाँ पर जो हम हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे हैं वही हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर भी होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद क्या आ जाएगा, वर्ब का तीसरा फॉर्म, वर्ब का तीसरा फॉर्म यहाँ पर क्या हो जाएगा, टच्ड, टच्ड, ठीक है। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है, ब्रीज फील्स चिलिंग। ब्रीज का मतलब क्या होता है, मंद मंद जो हवा होता है, जो पवन जिसको हम लोग बोलते हैं। तो फिर से क्या हो गया, the breeze, उसके बाद क्या आ जाएगा, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट तो is chilling, ठीक है। उसके बाद क्या लगाओगे, व्हेन, यहां पर क्या आएगा, it, singular है ये ना, तो इट आएगा। फिर उसके बाद क्या लगाओगे, इज, और फील का क्या हो जाएगा आपका V three felt. The breeze is chilling when it is felt. यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। एक छोटा सा और क्वेश्चन है, आइए उसको भी हम लोग डील कर लेते हैं। क्या है, the box weighed heavy. I think ये आपका ज्यादा हो जा रहा है, तो आप यहां तक की बातों को आप समझें। चलिए हम लोग इसको अब, अ, कॉपी आप कर लीजिएगा, आपको वीडियो को पॉज करके पहले इसको समझ लीजिएगा, उसके बाद आप जो है आगे बढ़िएगा। रूट सेंटेंस यानी कि मिडिल वॉइस का हमारा पहला जो टाइप है वो रूट सेंटेंस आया। ये हमारा क्या है, रूट सेंटेंस है। रूट सेंटेंस का मतलब क्या बताया आपको, मिडिल वॉइस में आपको पता ही है कि स्ट्रक्चर कैसा है, एक्टिव में है, वॉइस में दिखता है, लेकिन उसका मीनिंग कैसा निकलता है, पैसिव में। और हम लोग का स्ट्रक्चर कैसा दिख रहा है, इसी फॉर्म में स्ट्रक्चर हमारा एक्टिव का होगा, और उसको किस तरह से हम चेंज करेंगे वो भी लॉजिक मैंने आपको बताया। मैं इसी स्ट्रक्चर को फिर से मैं आपको ड्रा करके फिर से एक बार दिखा दूंगा, ठीक है। आप आराम से समझो और टेंशन लेके ना पढ़ो। चलिए हमारा एक और क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को सॉल्व कर ले, आप भी सॉल्व कर सकते हो, आप मास्टर हो गए। The box, तो हमारा क्या हो जाएगा, the box वेक्ड है, we to है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, वाज, the box was. उसके बाद आपको पता है कि एडजेक्टिव का प्रयोग करेंगे हम लोग, तो एडजेक्टिव क्या है, heavy. The box was heavy when, क्या लगाओगे, बॉक्स वाज हैवी, यहाँ सिंगुलर है तो यहाँ पर आप क्या करोगे, इट का प्रयोग करोगे। यही सिमिलर हेल्पिंग वर्ब को हमें यहाँ पर लाना है तो यहाँ वाज लगाना है। और वेक्ड आप क्या करोगे, वेक्ड, इसका आप we three form लिखोगे।
ठीक है, बहुत ही आसानी के साथ चीजों को हम लोगों ने समझा। चलिए एक बार और इन चीजों को मैं आपको, आपके लिए इस स्ट्रक्चर्स को एक बार और समझा दूं, क्योंकि आपको हो सकता है कि दिक्कत हो रही होगी समझ में ने में आने में, आपको हल्का अनकंफर्टेबल फील कर रहे होंगे in my points of view. हालांकि आप समझ गए होंगे, आप बहुत ही बुद्धिजीवी बच्चे हैं। चलिए लेकिन एक बार और मैं इन चीज़ों को समझता हूँ कि सर हम जब बात करते हैं रूट सेंटेंस यानी मिडिल वॉइस की बात करते हैं, तो मिडिल वॉइस में हमने क्या देखा कि मिडिल वॉइस किसको कहा जाता है, जिसका स्ट्रक्चर तो एक्टिव है लेकिन उसका मीनिंग कैसा आ रहा है, पैसिव आ रहा है। हम लोग ने अभी रूट सेंटेंस के बारे में बात किया, इसका स्ट्रक्चर किस तरह से दिख रहा था, आइए हम लोग उसको देखते हैं। हमारे पास जब हम एक्टिव वॉइस की बात कर रहे थे, ध्यान से समझिएगा, जब हम एक्टिव वॉइस की बात कर रहे थे तो एक्टिव वॉइस में हमारा स्ट्रक्चर जो था, सबसे पहले हमारे पास नॉन लिविंग डूअर था। नॉन लिविंग डूअर का मतलब क्या हो गया, वैसा डूअर जो चाह के भी एक्शन को परफॉर्म नहीं कर सकता है, ठीक है ना। तो ये हमारा हो गया non living doer. Non living doers के बाद हम लोग क्या देख रहे थे कि we one verb का पहला फॉर्म या वर्ब में एस और ई एस जुड़ा हुआ देख रहे थे, जिसको आप क्या बोलते हो, वी फाइव बोलते हो, ठीक है। उसके बाद हम लोग एक और चीज़ देख रहे थे कि यहाँ पर we to भी देख रहे थे, ठीक है। तो ये हमारा वर्ब का फॉर्मेशन हो गया। उसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, एडजेक्टिव यहाँ पर डाल रहे थे, ध्यान से समझिएगा, एडजेक्टिव। तो ये हमारा हो गया एक्टिव का ये स्ट्रक्चर हो गया। अब इसी को हम लोग जब कन्वर्ट करने की कोशिश की पैसिव में, पैसिव वॉइस में इसको स्ट्रक्चर को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश किए, तो हम लोगों ने क्या पाया कि सर हमारा जो नॉन लिविंग डूअर है वो जैसे है वैसे यहाँ पर रह जाएगा, नॉन लिविंग डूअर, ठीक है। उसके बाद चूंकि आप जानते हो कि वर्ब के फॉर्म को आपको चेंज करना पड़ेगा, आप जब पैसिव वॉइस की जब बात करते हो तो beginning of the classes I have already made you understand about that concept of the to be verb, यानी बी वर्ब यहाँ पर हमको पुट करना पड़ेगा। तो हम लोग चूंकि जान रहे हैं कि यहाँ पर we one और वी फाइव की बात किया जा रहा है तो is M R की बात करेंगे, लेकिन यहाँ इज और आर की बात करेंगे। इज और आर की बात क्यों करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ एम तो आ नहीं सकता, क्योंकि एम इसलिए नहीं आ सकता कि एम तो हमारा क्या हो गया, लिविंग डूअर हो गया, that's why यहाँ पर इज और आर ही आ सकता है। Did you understand? उसके बाद हमारे पास क्या हो गया, इसका इज का क्या हो जाएगा, पास्ट वाज हो जाएगा, इसका क्या हो गया, वेयर हो गया, चूंकि हमारा we to है तो उसके लिए हम लोग वाज वेयर का प्रयोग कर दिए। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया कि इसके तुरंत बाद जो हमारा यहाँ पर जो एडजेक्टिव है, इस एडजेक्टिव को हम लोगों ने यहाँ पर पुट कर दिया। तो यहाँ पर इस एडजेक्टिव को क्या किया, यहाँ पर ला के रख दिया। अब देखिए यहाँ पर एडजेक्टिव हमारे पास यहाँ पर पहुंच गया, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, चूंकि दो सेंटेंस है तो दो सेंटेंस को जोड़ने के लिए हमारे पास कंजंक्शन की जरूरत होती है, तो यहाँ पर कंजंक्शन एक वेन लगा दिया। आप हिंदी मीनिंग भी लग, अगर आप इसका निकालोगे तो कहता है कि रोज की स्मेल कैसी है, स्वीट है, जब इसको टेस्ट किया जाता है, जब, तो यहाँ पर वेन आ गया। अब उसके बाद देखिएगा कि यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कि आपका जो नॉन लिविंग डूअर है, अगर ये सिंगुलर है तो वर्ब भी इसके साथ सिंगुलर आएगा और हेल्पिंग वर्ब। तो इस कारण से यहाँ पर आप अगर सिंगुलर है तो यहाँ पर किसका प्रयोग करोगे, इट का प्रयोग करोगे। क्योंकि हमारा ये क्या है, नाउन है, और नाउन को रिपीटेशन को स्टॉप करने के लिए हमारे पास प्रोनाउन आता है, तो नॉन हेल्पिंग डूअर है, no sorry non living doer है, तो नॉन लिविंग डूअर्स के लिए आप ही सी तो नहीं लगा सकते, यहाँ पर इट ही आएगा, तो that's why आपने यहाँ इट का प्रयोग किया। गेटिंग लॉजिक को समझिएगा। अब यहाँ पर यह देखना है कि उसके बाद एक बात और ध्यान देना है कि अगर यहाँ पर नॉन लिविंग डूअर प्लुरल है, अगर प्लुरल है तो आपको पता है कि प्लुरल के लिए हम क्या करते हैं, प्लुरल के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दे का यूज करेंगे, क्योंकि ही सी it name का प्लुरल क्या होता है, दे होता है। तो समझ रहे हैं बात को। तो वो कैसे डिसाइड होगा, डिसाइड आपको तो क्वेश्चंस को देख के भी पता चल जाएगा। और यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो हेल्पिंग वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर आ रहा है तो यहाँ ईट लगाएंगे, अगर हेल्पिंग वर्ब प्लुरल आ रहा है तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, दे का प्रयोग करेंगे। और ये सेम हेल्पिंग वर्ब जो हमारा यहाँ पर है, वही हेल्पिंग वर्ब को तुरंत जो है यहाँ पर आपको लिखना होगा इसके तुरंत बाद, क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ भी आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट में फंसाने की कोशिश करता है। अब आप जानते हो कि हमारे पास एक चीज और होना चाहिए पैसिव होने के लिए, क्या होना चाहिए, वो है third form of the verb. तो third form of the verb के लिए आप क्या करोगे, हेल्पिंग वर्ब के बाद यहाँ पर we three का प्रयोग करोगे। और जो यहां पर जो आप इसको देख रहे थे my dear friends, यही हेल्पिंग वर्ब जो है, सॉरी यही मेन वर्ब जो है आपको यहां पर आके क्या बन गया, ये थर्ड फॉर्म बन गया। और यही जो एडजेक्टिव है जो we verb के बाद यहां पर आकर आप इस सेंटेंस में जुट गया। तो इस तरह से हम लोग चीजों को समझने की आज कोशिश किए। हम लोगों ने मिडिल वॉइस के आज एक दायरा को मैंने आपको डिस्कस किया। अगले वीडियो में हम लोग इसके आगे हम लोग बात करेंगे। It is a very wonderful concept, बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, बहुत ही लॉजिकल कंसेप्ट है, जिसको हम लोग कहीं ना कहीं हम लोग इसको मान के चलते हैं कि इस चीज़ को रटना होता है। My dear friends, कोई भी ऐसा चीज़ इंग्लिश में नहीं है जिसको आपको रटने की ज़रूरत है। बस अगर आप सही तरह से चीज़ों को अप्रोच करने की एबिलिटी आपके अंदर आ जाए तो I am telling you कि आप हर एक एक क्वेश्चंस को देखने का आपका जो नज़रिया है और सॉल्व करने का जो नज़रिया है वो पूरी तरह से बदल जाएगा। आज के लिए इतना ही। आज थोड़ा वीडियो लंबा हो गया क्योंकि कंसेप्ट कुछ ऐसा था, ठीक है ना, इसलिए आप अच्छी तरह से वीडियो को देखें, समझें। और एक बात मैं फिर आपसे बोलना चाहूंगा कि at the time of watching this video, when you are revising the concept through this, उस समय आप कभी भी कॉपी करने की कोशिश मत करें। आप पहले समझ लें, आफ्टर that आप इसका नोट्स बनाएं। चलिए चलते चलते मैं आपसे एक बार फिर आग्रह करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो शेयर करें, लाइक करें, ठीक है ना, क्योंकि यही प्यार, यही जो आपका जो मोहब्बत है वो हम लोग को उत्साहित करता है आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट प्रोवाइड करने के लिए। चलिए अब विदा लेते हैं।
ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। चलिए तब तक के लिए नमस्कार एंड धन्यवाद फॉर वॉचिंग our video.